दोस्तो क्या आप जानते हैं चीन की विशाल दीवार पत्थर और मिट्टी से बनी दुनिया की सबसे बड़ी दीवार है जिसे चीन के कई शाशकों द्वारा उत्तरी हमलावरों से सुरक्षा के लिए पांचवी सदी से लेकर सोलवी सदी तक बनवाया गया इस दीवार के कुछ हिस्से आपस में जुड़े हुए नहीं है यदि इसके सभी हिस्सों को आपस में जोड़ दिया जाए तो दीवार की लंबाई 8848 किलो मीटर तक पहुँच जाएगी एक अनुमान के अनुसार इस दीवार को बनाने के लिए 30 लाख लोगों ने अपना पू उठी है इसमें दूर से आते शत्रूओं पर निगाह रखने के लिए निरीक्षण मीनारे भी बनाई गई दीवार की चौड़ाई इतनी रखी गई कि पांच घुरसवार या पैदल सैनिक बगल-बगल में चल सके इस दीवार को चीन के लोग वानली छांग-छंग कहते हैं जिसका अर्थ है चीन की विशाल दीवार भले ही इस विशाल दीवार का निर्मान विदेशी हमलावरों को रोकने के लिए हुआ था सदियों तक इसका उप्योग परिवहन माल तथा लंबी यात्रा के लिए भी होता रहा यह दीवार हमेशा सुरक्षित नहीं रही थी कई बार हमलावरों ने इस पर विजय प्राप्त की और इस दीवार को तोड़ा यह दीवार लगभग 6400 किलो मीटर लंबी है यह दीवार इतनी बड़ी है कि इसे अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है इस दीवार को बनाने में जो मजदूर लगे थे उन में से जो कठोर श्रम नहीं कर रहे थे उन्हें इस दीवार में ही दफना दिया जाता था इस लिए इस दीवार को दूनिया का सबसे लंबा कबरिस्तान भी कहते हैं जानकारी अच्छी लगे तो चैनल लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना